नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। pension से संबंधित एक और नया ताज़ा update latest news आप सभी pension धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। यदि आप भी दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था या कुष्ठ अवस्था में से किसी भी pension का लाभ ले रहे हैं या फिर लेना चाहते हैं, आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि सरकार ने pension ट्रांसफ़र की है लाभार्थियों के बैंक खातों में। जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देख रहे हैं, समझ रहे हैं। लो देखो, आज भी आई pension. जी हाँ दोस्तों, लाभार्थियों के बैंक खाते में तीन हज़ार रुपये pension राशि अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर महीने की सरकार द्वारा ट्रांसफ़र की गई है। अब किस तारीख में ये pension मिली है, आपको तारीख भी बताई जाएगी और यहाँ पर आपको इसका एक छोटा सा प्रूफ भी दिखाया जाएगा। सभी जानकारी आपको डिटेल वाइज में मिलने वाली है। यहाँ पर हम आपसे एक छोटा सा निवेदन करना चाहेंगे, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और latest news ताज़ा update क्या है उसकी जानकारी आपको दे देते हैं। देखिए दोस्तों, आप भली भांति जानते हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार की तरफ से जो pension रा, pension राशि लाभार्थियों को दी जा रही है वह एक हज़ार रुपये प्रति महीना के हिसाब से मिल रही है। यहाँ पर आप देख रहे हैं, हम आपको यहाँ पर लेकर आ चुके हैं एकीकृत सामाजिक pension पोर्टल पर। तो दोस्तों जैसे सरकार pension ट्रांसफ़र कर रही है, जनवरी महीने से pension दी जा रही है और यह राशि आपको तब तक दी जाएगी फरवरी महीने में भी, जब तक सभी को pension राशि ना मिल जाए। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, हम आपको pension पोर्टल पर लेकर आ चुके हैं और यहाँ से यदि आप अपनी pension चेक करना चाहेंगे अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर महीने की, तो आप यहाँ से चेक नहीं कर पाएंगे क्योंकि अभी ये pension पोर्टल update नहीं हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है वृद्धावस्था pension, निराश्रित जिसमें तलाकशुदा महिला आती है या फिर विधवा महिला आती है जो pension का लाभ ले रहे हैं, जिनकी pension बनी हुई है, वे यहाँ पर बाद में अपनी pension चेक कर सकते हैं, चाहे वह दिव्यांग व्यक्ति हो या फिर जो कुष्ठ अवस्था pension योजना का लाभ ले रहे हैं, उत्तर प्रदेश राज्य के निवासी हैं, तो यहाँ से आप अपनी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, जो ए टू जेड सारांश होता है pension का, यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा pension वितरण, pension वितरण सारांश वित्त वर्ष 2022-23। देखिए दोस्तों, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है देखना, आप यहाँ से पता कर सकते हैं। देखिए पहले क्वार्टर यानी कि पहली किस्त आपको दी गई है pension धारकों को उत्तर प्रदेश राज्य में, और pension धारकों को उत्तर प्रदेश राज्य में दूसरी किस्त भी मिल चुकी है।
लेकिन तीसरी किस्त सरकार ट्रांसफ़र करने में लगी हुई है, pension का पैसा दिया जा रहा है, लेकिन अभी ये पोर्टल अपडेट नहीं हुआ। जैसे ही ये पोर्टल अपडेट हो जाता है तो फिर आप अपना लिस्ट में नाम भी देख सकते हैं और वहाँ से आप देखिएगा कि आपको तीन हज़ार रुपये पैसे मिले हैं। और यदि आपकी pension पिछले छः महीने से रुकी हुई थी तो आपको देखेगा तो आपके बैंक खाते में छः हज़ार रुपये सरकार द्वारा ट्रांसफ़र किए गए होंगे। और यदि इससे ज़्यादा है, यानी कि छः महीने के सात महीने के, तो आपको यहाँ पर सात हज़ार भी आपके हो सकते हैं। कुछ ऐसे pension धारक हैं दोस्तों जिनको नौ हज़ार रुपये भी pension राशि दी गई है। आपको यकीन नहीं आ रहा होगा तो आप हमारी पिछली वीडियो जाकर देख सकते हैं, यानी कि जो हमारी प्रीवियस वीडियो है उसमें दिखाया गया है, आपको अच्छे से समझाया गया है कि रियलिटी में ही छः नौ हज़ार रुपये pension राशि दी गई है। इसका हमने एक प्रूफ भी आपको दिखाया हुआ है, यानी कि pension धारकों को। अब जिसने नहीं देखा वे जाकर देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों हम आपको यानी कि आज में भी pension ट्रांसफ़र की गई है, आज में आ, किस तारीख में की गई आपको तारीख भी बताई जाएगी और किस समय की गई आपको समय भी बताया जाएगा। तो हम आपको सीधे प्रूफ दिखाते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारे पास एक एसएमएस आया है, यहाँ पर लिखा है an amount of I N R तीन हज़ार has been credit to your account. अब दोस्तों यहाँ पर इनका ये खाता नंबर है, पूरा नहीं दिखाया जाता क्योंकि एक प्राइवेसी होती है यहाँ पर, ताकि जो जानकारी है वह यहाँ पर सभी को ना दिखाई दे, केवल और केवल उनको दिखाई दे जिनका ये खाता है या कुछ भी अपनी पर्सनल जानकारी होती है वह हम यहाँ सर आपको भी नहीं दिखा सकते, ये नियमों के खिलाफ हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हम भी कुछ नियमों में यहाँ पर बंधे हुए हैं, तो यहाँ पर जो जन को ज़रूरी जानकारी है वही आपको दी जाएगी। यहाँ पर देखिए तीन हज़ार रुपये जो pension राशि इनको मिली है, तो ये मैसेज बैंक की तरफ से आया है, ना कि समाज कल्याण विभाग की तरफ से। तो दोस्तों जैसे आ, सरकार pension ट्रांसफ़र करती है बैंक खाते में, तो जिनका मोबाइल नंबर अपडेट हुआ है तो किसी के पास मैसेज आ रहा है, किसी के पास नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर इन लोगों के पास मैसेज आया है तीन हज़ार रुपये का, आ, ये मैसेज जो आया बैंक की तरफ से आया है इनके मोबाइल नंबर पर ही। तो जैसे ही आया तो, आ, तो हमारे पास ये मैसेज आया था, जैसे हमने आपको बताया आपको बताया जाएगा। तो देखिए इस तारीख में छः दो दो हज़ार तेईस यानी कि छः फरवरी 2023 में ये मैसेज प्राप्त हुआ है। यहाँ पर आप समय भी देख सकते हैं, इस टाइम हमारे पास ये मैसेज आया था। तो इनको जो टोटल बैलेंस हो जाता है वह तीन हज़ार एक सौ छत्तीस दशमलव पाँच जीरो। तो यहाँ पर देखिए एक सौ छत्तीस दशमलव पाँच जीरो इनके पहला ही बैलेंस था, तो तीन हज़ार आने के बाद तीन हज़ार एक सौ छत्तीस दशमलव पाँच जीरो बैलेंस इनका हो जाता है। और जिनका बैंक खाता है वह केनरा बैंक में है। आपका बैंक खाता किसी भी बैंक में हो सकता है, केनरा, पंजाब नेशनल, एसबीआई या फिर आ, किसी भी बैंक में। तो आ, यदि आपका मोबाइल नंबर अपडेट है, हो सकता है आपके पास भी मैसेज आ गया हो, तो आपको ये सभी चीज़ें चेक कर लेना है। अन्यथा अपने बैंक में आपको चले जाना है और अपने पासबुक को अपडेट कराकर आपको एक बार देख लेना है। वहाँ पर आपको तारीख भी नज़र आ जाएगी किस तारीख में सरकार द्वारा जो pension राशि है आपके बैंक खाते में क्रेडिट कर दी गई है। देखिए दोस्तों जो हमारे पास ये मैसेज आया है यह एक